बिग बॉस की धमा के दाश शुरुवात के बाद अब मेकर्स शो को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए नए नए टास्क्स दे रहे हैं हाले में घरवालों को एक नया इम्म्यूनिटी टास्क विला इस टास्क के लिए घर के गार्डन एरिया को एक फार्म में तबदील किया गया टास्क के लिए बिग बॉस ने घरवालों को दो टीमों में बाट बिया दोनों टीमों के सदस्यों को किसान बन कर अपने अपने खेत को सुन्दर बनाना वही तूफानी सीनियर्स यानी हिना खान, सधाथ शुकला और गौहर खान को गाओं के दुकानदारों की भूमिका निभाने के लिए कहा गया इस टास के दौरान आपस में कंटेस्टेंट्स एक दूसरे से खुब भिड़ते नजर आए माई स्टास के दौरान जैस्मन भसीन ने काफी अच्छा खेला और चार लड़कों को अकेले ही मात दे डाली इस एपिसोड को देखने के बाद हाली में उनके खास दोस्त अली गोनी ने उन्हें शेरनी बता डाला अली ने ट्वीट कर लिखा अली के स्ट्वीट के बाद सोशल मीडिया पर भी फैन्स जैस्मन भसीन की तारीफ करते नहीं थक रहें और बिग बॉस की स्ट्रॉंगेस्ट कंटेस्टेंट बता रहें देखे जरा कुछ ट्वीट्स राई अब आई है शेरनी मूड में बहुत अच्छा लगा जैस्मन को इतना स्ट्रॉंग देखकर यार क्या लड़की है स्ट्रॉंग है भाई ये लड़की एक नारी चार लॉंडो पिभारी वेरी एमोशनल आंड दे स्ट्रॉंगेस्ट परसन अट दे सेम टाइम शी इस ट्रीक तो वाच येस, तोडेशी प्लेट वेरी वेल इस टुडेशी प्लेट वेरी वेल ये लड़की वाच बिगबोश 14 बट आ लोहाई बीगबोश के एक संटेस्ट्ट रह चुके कुशार्ड तंडन ने भी हाले में जैस्मन की खूब तारीव की उन्होंने ट्वीट कर लखा आपको बता दे स्टास्क के दौरान जब जैस्मिन से चार लड़के भिड़ने आ गए थे तब संचालक बनी निकीता बोली ने इस बात का विरोध नहीं क्या था जिसके बाद जैस्मिन ने निकी को एक बेकार संचालक कहा था और एजास खान को मर्द बनने के लिए कहा था वल देखा जा तो जैस्मिन अभी तक अच्छा खेलती नजर आ रही वो अपने लिए स्टैंड भी लेती है जो उनके मन में होता है उससे साफ साफ बोल भी देती है वहीं टास्क भी काफी अच्छे से कर रही है वैसे आपको कैसा लगा उनका गेम हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बिग बॉस 14 से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट्स जानने के लिए बने रहे हमारे साथ